नमस्कार बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे Exercise 1B, जिसकी एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तीन क्वेश्चंस आपके एग्जाम्पल में हैं, अच्छे से समझेंगे। और चलिए स्टार्ट करते हैं class 11th modern mathematics chapter number 1, जिसका नाम है सेट। एंड आज उसकी सेकेंड एक्सरसाइज की फर्स्ट एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं Write On के साथ। एग्जाम्पल नंबर 1 में आपसे कहा क्या गया है, state which of the following sets are finite and which are infinite. So जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में अच्छे से समझा था कि फिनाइट सेट कौन से होते हैं और इनफिनाइट सेट कौन से होते हैं, तो बिल्कुल उसी को ध्यान में रखते हुए आज हम डिस्कस करेंगे फर्स्ट एग्जाम्पल, जिसमें हमसे पूछा गया है कि इन तीन एग्जाम्पल, अ, तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, इन तीन क्वेश्चन में से फिनाइट कौन से सेट हैं और इनफिनाइट कौन से सेट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो, अ, एग्जाम्पल है that is the set of a prime numbers less than 50। तो इन्होंने हमसे कहा है एक सेट बनाओ और वो सेट कौन सा होना चाहिए, प्राइम नंबर्स का होना चाहिए। प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं, वो नंबर्स जो सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर्स से मिलकर बने होते हैं, वन एंड इटसेल्फ, मतलब जो सिर्फ अपने टेबल और वन के टेबल पर आते हैं, इसके अलावा और किसी टेबल पर नहीं आते, उनको हम प्राइम नंबर्स बोलते हैं। उनका सेट बनाएं और वो लेस देन 50 होने चाहिए, 50 से छोटे होने चाहिए, और बताएं ये सेट फिनाइट है या नहीं। सबसे पहले हम सेट बनाते हैं, सेट बनाने के बाद देखेंगे क्या वो फिनाइट है या इनफिनाइट है। सो बात करते हैं सेट की। हाँ जी, तो सेट कौन सा होने वाला है, आप कहोगे हमें पता है। सेट में सबसे पहला एलिमेंट होगा 2। अगर आप 1 सोच रहे हो तो आप गलत सोच रहे हो। 1 is not a prime number and 1 is not a composite number, 1 कुछ भी नहीं होता। आगे बढ़ते हैं, 2 एक ऐसा, अ, नंबर है जो सिर्फ अपने टेबल पर आता है, 3 भी सिर्फ अपने टेबल पर आता है, पर अगर हम 4 की बात करेंगे तो 4, अ, अब 2 के टेबल पर भी आता है। तो एक बात मैं आपको बता दूं, 2 एक लौता ऐसा नंबर है जो इवन भी है प्लस प्राइम भी है, मतलब इसके अलावा कोई भी नंबर अगर आप प्राइम देखते हो तो वो इवन नहीं होने वाला, वो ऑड होगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। 2 3, उसके बाद 5 जो सिर्फ अपने टेबल पर आता है, 7 भी सिर्फ अपने टेबल पर आता है, 9 3 के टेबल पर भी होगा, सो इस बात का ध्यान रखें। अ, दैट वाज 11, 13, उसके बाद डायरेक्ट हमारे पास जो आएगा दैट विल बी 17, 19। तो प्राइम नंबर्स आप अच्छे से लिख सकते हैं क्योंकि आप सबको पता है प्राइम नंबर्स कौन से होते हैं। ठीक है जी, 31, अगर आप इसको याद भी कर लेते हो देन वेल डन, आपके, अ, काफ़ी काम आने वाला है ये। 41, 43 एंड 47 ये सारे प्राइम नंबर्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर से मिलकर बने हैं, वन एंड इटसेल्फ। आप चेक कर लीजिए, इनके अलावा, अ, कोई भी प्राइम नंबर नहीं है और ये सारे जो एलिमेंट्स हैं वो प्राइम हैं। हमें 50 से छोटे लिखने थे तो हमने 50 से छोटे एलिमेंट्स लिख लिए हैं। आप देख के आप बता सकते हो क्या ये सेट फिनाइट है या इनफिनाइट है। आप कहोगे जी इसमें लिमिटेड ऑफ एलिमेंट्स हैं और हम सारे एलिमेंट्स को काउंट भी कर सकते हैं अच्छे से। सो क्लियर है, इसकी एक लिमिट है, यहाँ से शुरू हुआ यहाँ पे ख़त्म हो गया। तो आप कहोगे yes this set is a prime set, sorry finite set, ठीक है। सो आप क्या कहोगे, this is a finite set. Simple, easy. Part 2 पे चलते हैं। सेकंड पार्ट आपके सामने है, the set of the positive integers. Positive integers कौन से होते हैं, I will repeat it again. वो इंटीजर्स सो 1 से लेके स्टार्ट होते हैं and up to so on infinite many numbers, ठीक है। ग्रेटर देन 50, यहाँ पे आपको 50 से बड़े सारे पॉजिटिव इंटीजर्स लिखने हैं। तो पहले हम सेट बनाएँगे और उसको चेक करेंगे कि हमारा आंसर क्या होगा। सो हमारा सोल्यूशन है 50 से बड़े, 50 से बड़े कौन से सेट होते हैं हम सबको पता है, दैट इज 51, और सारे ही इंटीजर्स हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, 53, 54। अब यहाँ पे मुझे 50 से बड़े स्टार्ट करने थे पर स्टॉप कहाँ करना है ये तो मुझे क्वेश्चन में बताया ही नहीं। तो इसका मतलब ये अप टू सो ऑन चलता रहेगा और इन्फिनाइट मैनी नंबर्स यहाँ पर आते रहेंगे। और जब इन्फिनाइट मैनी टर्म्स यहाँ पर हैं, हम नहीं काउंट कर पा रहे कि how many numbers are there, तो ये कौन सा सेट हो जाता है, this is an infinite set. Easy, how easy this is, this is an infinite set. चलो आगे बढ़ते हैं। Third example, the most interesting and थोड़ी सी, अ, ग्राफ के साथ इसको सीखेंगे। Third example, the set of the concentric circles. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए ये क्वेश्चन में हमें दिया है वो है क्या। कॉन्सेंट्रिक का मतलब होता है एक ही सेंटर से बने हुए सर्कल्स। एक ही सेंटर से सर्कल जब बनाए जाते हैं तो उनका एक सेट बनाए और बताएँ क्या वो, अ, फिनाइट हैं या इनफिनाइट हैं। अब आप सोचोगे हमें तो कैसे पता चलेगा, हमने फिर बनाया आपके लिए ग्राफ। इस ग्राफ में आप देख सकते हो, जस्ट वेट जी, इस ग्राफ में आप देख सकते हो मैंने एक ही सेंटर को लेकर बहुत सारे ग्राफ आपके साथ यहाँ पे शेयर किए हुए हैं, राइट। यहाँ पे मैं ब्लैक पेन लूँगी। यस, एक ही सेंटर को लेकर मैंने बहुत सारे जो ग्राफ हैं वो आपके साथ शेयर किए हैं। अ, इस ग्राफ में अगर आप अच्छे से देख पा रहे हो तो इन सारे जो सर्कल्स हैं, ये वाला सर्कल, ये वाला सर्कल, सारे सर्कल्स का सेंटर एक है। अब आप सोचोगे ये यहाँ स्टॉप नहीं हो सकता, आप इससे भी बड़ा सर्कल ड्रॉ कर सकते हो, इससे भी बड़ा कर सकते हो, इससे भी बड़ा कर सकते हो और बड़ा कर सकते हो, क्योंकि सेंटर तो सबका एक ही है ना। तो आप एक प्लेन में एक सेंटर से कितने सर्कल ड्रॉ कर सकते हो? इन्फिनाइट मैनी सर्कल्स। आपकी कॉपी खत्म हो जाएगी, आपका प्लेन खत्म हो जाएगा, पर आपके सर्कल्स खत्म नहीं होंगे। और उससे बड़ी कॉपी लो, ब्लैक बोर्ड लो, दीवार लो, आप कितने भी इन्फिनाइट मैनी सर्कल्स ड्रॉ कर सकते हो एक ही सेंटर के साथ, क्योंकि यहाँ पे नहीं मेंशन किया सर्कल बड़ा है छोटा है, रेडियस क्या है, कुछ मेंशन नहीं किया। रेडियस छोटा हो बड़ा हो, बट आप बहुत सारे यहाँ पे भी इन दोनों के बीच भी इन्फिनाइट मैनी सर्कल्स यहाँ पे हम बना सकते हैं, 1.1, 1.001 ऐसे रेडियस लेने के बाद। तो कहने का मतलब क्या है, जो हमारे पास कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स हैं वो भी एक इन्फिनाइट सेट जो है बनाते हैं। तो चले बस फिर उस चीज़ को फॉलो करते हैं और उस चीज़ को फॉलो करने के बाद अपना आंसर लिखते हैं। हमारा आंसर क्या होने वाला है, द सेट कंटेन्स इन्फिनाइट, मतलब बहुत सारे, अ, इन्फिनाइट मैनी जो सर्कल्स हैं वो यहाँ पे आ जाएंगे। Infinite number of concentric, concentric का मतलब होता है जिनका सेंटर सेम होगा, circles in a plane. Clear है? तो एक प्लेन में बहुत सारे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बन जाते हैं। सो हमारा आंसर होगा this is an infinite set. This is your solution of the example number 1. I hope you like the video. If you like the video और आपका डाउट अच्छे से क्लियर होया, so please don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.